प्रणाम, मेरा नाम varda narayan है। मैं आप सभी का पुनः स्वागत करती हूँ अपने इस चैनल पर। मैं अपने सभी दर्शकों के सामने पुनः लेकर आ गई हूँ राशिफल दिसंबर के महीने का 2022 किस प्रकार रहेगा। तो आइए जानते हैं। उससे पूर्व ही मैं अपने सभी श्रोतागणों को ये विदित करा देना चाहती हूँ कि हम जो राशिफल लेते हैं वो चंद्र राशि के हिसाब से होती है, दैट इज़ आपका मून साइन, दैट इज़ आपके हॉरोस्कोप के हिसाब से, आपकी जन्म पत्रिका के हिसाब से जो आपकी राशि होती है उसी को हम मान्यता देते हैं। सनातन धर्म भी उसी को मान्यता देता है, ठीक है। इसको प्लीज सन साइन से कंफ्यूज नहीं करना है आपने, ओके। चलिए आइए जानते हैं मेष राशि वालों के लिए दिसंबर का महीना 2022 किस प्रकार व्यतीत होता नजर आता है। तो जो हम देखते हैं उस हिसाब से जो प्रेडिक्शन निकल कर आता है वो कुछ इस प्रकार है कि ये महीना मेष राशि वालों के लिए थोड़ा सा संघर्षमय है। अगर मैं इसको अच्छे तरीके से पुट अप करूं तो इमोशनल स्ट्रगल्स थोड़े से ज्यादा हैं। एज इन आप काफ़ी चीज़ों को अकेले ही डील करने की कोशिश कर रहे हैं, चाहे पारिवारिक प्रॉब्लम हो, चाहे वो आपके जॉब की प्रॉब्लम हो, चाहे बिजनेस की प्रॉब्लम हो। Every person has different roles, तो ये सारे रोल्स में बिना किसी की सहायता के ही आप चीज़ों को अकेले डील करने की, चीज़ें ठीक करने की कोशिश कर रहे हैं। लेकिन प्रॉब्लम एक ये हो रही है कि जिस तरीके से आप डील कर रहे हो उससे कुछ भी पॉजिटिव रिजल्ट निकलता नज़र नहीं आता। तो सबसे पहली एडवाइस जो हमें हमारा ज्योतिष बताता है, हमारे कार्ड्स बताते हैं, वो ये बताते हैं कि हमको सिक्लूडेड नहीं रहना है। We don't have to seclude ourselves from our friends, from our relatives, from our family. अपने परिवार वालों से, अपने दोस्तों से, अपने रिश्तेदारों से, जो आपके शुभचिंतक हैं, अपने मित्रों से आपने दूरी नहीं मनानी है। इनफैक्ट आपने उनसे पूछकर सजेशंस लेकर ही चीज़ों को डील करने की कोशिश करनी है। वो आपके लिए अच्छा होगा, वो आपके स्वास्थ्य के लिए, मेंटल स्वास्थ्य के लिए, जो हमारे मानसिक परिस्थिति है उसके लिए अच्छा होगा। अदरवाइज आपको बहुत मानसिक क्लेश होते देखे जाते हैं इस महीने में, सिर्फ इसलिए कि आप रिजिड हो जाएंगे कि आप अपने आप ही सारी चीज़ें डील कर लेंगे। That is not the appropriate way. अगर ये अप्रोप्रिएट होता और पॉजिटिव रिजल्ट्स लेकर आता तो मैं ये भी आपसे कहती कि हाँ आप ये चीज़ कर सकते हो, लेकिन ये पॉजिटिव रिजल्ट्स लेकर वस्तुतः नहीं आ रहा है। तो प्लीज़ आपने सबको साथ लेके प्रॉब्लम्स को डिस्कस करके अपने पार्टनर से, अपने दोस्तों से, अपने घर वालों से हर समस्या का समाधान निकालना है। छोटी मोटी चीज़ें होंगी, रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ बढ़ती नज़र आएंगी आपको कि बहुत लोड बढ़ गया है और आप सोचोगे कि कितना ही किसी के लिए हम कर लें उतना कम पड़ता है। People do not recognise the efforts, उस तरीके की मानसिक परिस्थिति बनती नजर आती है। तो नेगेटिव साइड पे नहीं जाना है, इतना स्मरण रखना है कि ऊपर नीचे जिंदगी में चलता रहता है और इसी का नाम वस्तुतः जीवन होता है।
तो किसी के भी जीवन में बिल्कुल ही चढ़ाव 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 नहीं होता, उतार भी आता है और उतार के बाद फिर चढ़ाव आता है, ऊपर नीचे। आप ऊंचाई पे हैं तो वहां से नीचे ही आएंगे और नीचे हैं तो वहां से आप ऊंचा ही जाएंगे। तो ये एक जीवन में चलता रहता है। खुद को सक्लूड नहीं करना, ये एक की लाइन मैंने आपको दे दी जो सबसे इंपॉर्टेंट आपने ध्यान रखनी है, that I will manage things on my own, मैं अपने आप चीज़ों को संभाल लूंगा या संभाल लूंगी। ये व्यवहार वस्तुतः आपकी मानसिक क्लेश का कारण बन सकता है, ठीक है। तो join hands with your people, सबको साथ लेके चलिए और अपनी चीज़ों को प्रेम पूर्वक सुलझाने की कोशिश करें, ठीक है। आइए अब हम जाते हैं जॉब में कैसा रहेगा, रिलेशनशिप में कैसा रहेगा। तो जॉब में, बिजनेस में थोड़ा सा ऊपर नीचे चलता रहेगा। जिस प्रकार से आपने मेहनत करी है उस प्रकार के रिजल्ट्स अभी आप नहीं देख रहे हैं, बट that doesn't mean कि वो आगे आपको नजर नहीं आएंगे। इस महीने थोड़ा सा संघर्ष हो सकता है, लेकिन रिजल्ट्स आगे वाले महीनों में आपको ऑफ कोर्स पॉजिटिव मिलेंगे, अगर आप मेरी कही इन बातों को ध्यान में रखेंगे कि आप अपने एटमॉस्फेयर में अलग अलग कट के सबसे नहीं रह रहे, सबसे मिलकर रहना है। Even if you are feeling sad, अगर आपको उदासी लगती है, अगर आपको कुछ डिफिकल्ट लगता है, तो अपने लोगों से शेयर करें। शेयर करने से, मुख के द्वार से उस नेगेटिविटी को बाहर निकालने से बहुत कुछ क्लेश शांत होंगे, ठीक है। छोटा सा उपाय है, करने में मुश्किल नहीं होनी चाहिए। आप इसको मान के देखेंगे तो आपको बहुत शांति मिलेगी, ठीक है। आइए अब जानते हैं हम मैरिड कपल्स और अनमैरिड कपल्स के बारे में। तो कपल्स के बारे में मैं ये कहना चाहती हूँ, चाहे मैरिड हो अनमैरिड हो, थोड़ी सी अनबन होती नजर आती है। आपको ऐसा लग सकता है कि आपका पार्टनर आपको अच्छे से समझ नहीं रहा है, जिसकी वजह से आप इरिटेटेड फील कर रहे हैं, फ्रस्ट्रेटेड फील कर रहे हैं, एजिटेटेड फील कर रहे हैं कि मैं किस प्रकार से अपना पॉइंट ऑफ व्यू इस व्यक्ति को समझाऊं, मैं जो एफर्ट्स ले रहा हूं या ले रही हूं वो इस व्यक्ति तक क्यों नहीं पहुंच रहे। वो इसलिए नहीं पहुंच रहे क्योंकि आप उतना एक्सप्रेस नहीं कर रहे हो, आप एक्शंस में लेकर आ रहे हो। बोल के भी कभी-कभी कुछ चीज़ें एक्सप्रेस करनी ज़रूरी होती हैं, वो आप नहीं कर रहे हो। If you want emotional support, आप बोल सकते हो अपने पार्टनर से कि मुझे इमोशनल सपोर्ट चाहिए। हो सकता है उसको कई बार नहीं समझ आ रहा हो, वो अपनी दुनिया में व्यस्त हो और इस वजह से आपको दुख लगे कि इसको समझ नहीं आ रहा है। तो अगर अनसेट चीज़ें समझ में नहीं आ रही तो there is always a very simple answer, say it that this is the problem and you are doing this, so please don't do this. तो आप खुद अपनी चीज़ों को सिंपल कर लीजिए और कॉम्प्लिकेशन मत लेकर आइए छुपाकर। थोड़ी अनबन देखी जाती है, अपनी समझदारी से उसको ठीक करें। एक दूसरे से अलग नहीं होना है, एक दूसरे के साथ रहना है, ठीक। स्टूडेंट्स पे आ जाएं तो स्टूडेंट्स का फोकस कुछ विचलित होता नजर आता है। हाय कितना स्टडी का बर्डन हो गया है, मेरे को ये भी करना है, मुझे ये भी करना है।
Just be at ease, try and do some meditation, थोड़ी सी मेडिटेशन कीजिए, थोड़े से अपने संस्कृत के स्तोत्रों को सुनिए, भजन सुन लीजिए, जिन भी इष्ट को आप मानते हैं, जिस भी धर्म विशेष से आप हैं, उसमें अपनी आराधना और आपकी जो भी पद्धति है प्रभु को अर्चना करने की, उसको परफॉर्म करें थोड़ा सा। उससे थोड़ी मानसिक शांति आपको वस्तुतः प्राप्त होगी। जो हमारा नर्वस सिस्टम होता है वो बहुत हद तक शांत होता है। जब शांति अंदर आएगी तभी आप किसी चीज़ में एकाग्रता स्थापित कर पाएंगे, ठीक है, अन्यथा मन स्थिर नहीं रह पाएगा। तो स्वास्थ्य में जाएं तो स्वास्थ्य में मुझे ये नजर आता है कि आप अपना विशेष ध्यान नहीं रख रहे हैं। Due to stress, due to anxiety, due to anger, due to a lot of worries inside you, जो बहुत ज़्यादा चिंताएं आपने जक्की पाल रखी हैं, उन चिंताओं की वजह से मानसिक स्ट्रेस है और मानसिक स्ट्रेस की वजह से आप अपने ऊपर ध्यान नहीं देंगे, अपने खाने पीने पे, अपने व्यायाम पे, अपनी नींद पे कि कितनी नींद लेनी चाहिए, और इसीलिए आपको छोटे मोटे हेल्थ हजार्ड, बुखार या जुकाम, जो छोटे मोटे बीपी लो रहना या बीपी बहुत हाई हो जाना, जो आपको थोड़ा सा लथार्जिक कर सकते हैं, थका थका महसूस करा सकते हैं, इस प्रकार के उपद्रव होते देखे जाते हैं छोटे मोटे। तो इसको अपने पुरुषार्थ से इग्नोर करें। कैसे? अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखकर, ठीक है। इसमें किसी पूजा पद्धति को तो नहीं करना है, इसमें तो अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखना है। तो इन सब बातों का ध्यान रखें। अब चलिए आइए हम लकी कलर के ऊपर आते हैं। लकी कलर, कौन सा कलर आपको अच्छी ऊर्जा दे जिससे कि आपके वातावरण में हैप्पीनेस आए, प्रसन्नता आए। तो हम देखते हैं सबसे अच्छा कलर जो सूटेबल आपके लिए वो है पिंक एंड येलो। पिंक आपके अंदर शांति और प्रेम का विस्तार करेगा, आपके आसपास शांति और प्रेम को अट्रैक्ट करेगा, और येलो आपकी बुद्धि को जागृत रखेगा, नॉलेज को जागृत रखेगा, विजडम को जागृत रखेगा, जिससे कि आप जो अच्छी बातें इधर उधर आपने सुनी है वो आपको विकट समय में याद रहेंगी, स्मरण रहेंगी, जिससे कि आप उनको उपयोग कर सके। होता क्या है, ज्ञान की बातें अक्सर हम बहुत जगह से लेते हैं, उसको अपने अंदर डालते हैं, लेकिन जब परिस्थिति आती है, जब उस प्रकार के माहौल में हम होते हैं, तो वो हमें विस्मृत हो जाती है। ऐसे ज्ञान को ना ज्ञान होना ही माना जाता है। इसलिए ज्ञान तो वही है जिसको आप अपने अंदर उतार सकें, जब वैसी परिस्थिति आए तो वैसा आप परफॉर्म कर सकें जैसा कि आपने किसी विजडम की बुक में पढ़ा है, ठीक है, या किसी श्रेष्ठ व्यक्ति से सुना है उपदेश के रूप में, उसको ग्रहण करके वैसा उतारे। सुख में इतने ना रम जाएं कि अपनी चीजों को भूल जाएं कि दुख देख के आप इस लेवल तक आए हैं या किस प्रकार से किसने आपकी मदद करी है तो आप यहाँ तक पहुंचे हैं। और दुख में इतने विचलित ना हो जाएं कि आप ये भूल जाएं कि प्रभु ने अभी भी आपको ऐसे लोग दिए हैं जो आज भी आपके साथ हैं, चाहे वो एक ही कोई व्यक्ति क्यों ना हो। तो सुख और दुख में सम रहना है और अपने जीवन को न्यूट्रल गियर में डाल के ग्रैटिट्यूड के साथ व्यतीत करने की कोशिश करनी है। ये जो रंग मैंने आपको बताए हैं, इन रंगों के पदार्थ बना के प्रभु को खिला सकते हैं और फिर उसका भोग खा सकते हैं। वो आपके जीवन में बहुत खुशियां लेकर आ सकता है, बहुत अच्छी ऊर्जा जो प्रभु से लिंक हो जाएगी, ऐसी ऊर्जा आपके अंदर बहनी शुरू हो जाएगी।
और आप उस कलर के पुष्प प्रभु को चढ़ाकर अपने वास में लगा सकते हैं, फ्लोटिंग वास में, अपने कार्य क्षेत्र में या घर में। उससे आपके ऑरे में बहुत ज़्यादा वाइब्रेंट पॉजिटिविटी एंटर करती नजर आएगी। ठीक, तो आशा है आप इन सभी बातों का ध्यान रखेंगे। आपका महीना बहुत मंगलमय जाए, हम यही प्रभु से प्रार्थना करते हैं। धन्यवाद।